कहीं तो है सपना और कहीं याद कहीं तो हसीरे कहीं परियाद पलचिन पलचिन तेरे मेरे जीवन की यह बुन्याद प्रिंस हो गया जी सब ठीक हुआ भी और नहीं भी तुम्हें शामलाल जी बुला रहे हैं जी किस वास्त है वो जाके दलपत को समझा आये हैं कि आश्ट्रे जेवी ने नहीं प्रिंस ने मारी हैं वो चाहते हैं कि तुम भी यही का हूँ दरा रहे हैं कि नहीं तो पापा का लाखों का नुकसाल होगा और मेरी जिंदी की तबाह हो जाएगी दोस्त ऐसा करते हैं हम दोनों भी वहीं जाकर चिप जाते हैं जहां बबली को चिपाया है इसी बीच में पापा हमें छोडाने का कुछ ना कुछ इंतजान कर लेंगी कि ना तो मैं आज तक कभी किसी डर या शरम के मारे छुपा ना आप छुपूँगा जैसे जैसे तुम्हारी मसी तुम शामदालगी से मिलना होगा आप है पुराने किले के प्रिंस आज जैसे बूल पड़ा जैबी साब कह रहे है कि आपने दर्पत को समझा दिया है कि उसके सर्प्र एश्रे मेंने मारे देखो भईया मैंने मैंने कुछ नहीं समझाई यह तो वो कीलों के खेल हैं सब आपका मतलब है हभीब साहब ने समझाया देखो भाईया मैंने किसी का नाम नहीं लिया और अगर इतने ही अकलमंद हो और इशारों से समझते हो तो एक बात और समझने मेरे प्यारे भाई यह लालाओं की नौपनी है और इसमें कारिंदों से हमेशा कुर्बानी देने को कहा जाए कि जी सुनों जी कारिंदों अगर तुम माल बने तो हम गतो और जेल जाने की नौब बताए तो तुम क्यों हो मतलग साथ है एस्ट्रिक जिसने विमारी हो जेल तुम्हें जाना पड़ेगा और तो इसलिए कि तुम इतने घरीब हो तो अपने लिए नमक तक खरीब करना खा सकेगा अलियों का दिया खाते रहे तो अगर दिखाओ नहीं ताना और आप दिल्ली आकर नया कुछ लिखा भी थी दिल्ली आकर मास्ट जी उदास रहने लग पड़े दिल्ली तो इन्हें कभी भी पसंद नहीं थी कहते थे दर्बारियों का शेहर है सच दिल्ली मुझे पहले भी कभी रास नहीं आई और अब तो बेहद उदास करती है जैसे ये हमारे दर्दों की राज़तानी है किस तरह की बातें करते हो मास्ट जी ये तो हमारी उम्मीदों की राज़तानी है खुद घर्ज उम्मीदों का ही तो दर्द है सारा दिल्ली में एक नया हिंदुस्तान जन्म ले रहा है मास्ट जी जो मर रहा है मुझे उसका ज्यादा अफसोस है लाज़ो जी दिल्ली से दूर भाग जाने को दिल करता है वाह इनकलाबी से होते होते सन्यासी हो चले मास्ट जी जब तक लाज़ो जी के मों से बने हैं तब तक सन्यासी कैसे हो सकते हैं मास्ट जी तब तो इस बंधन को और दी कसना पड़ेगा सन्यासी जिसे बनना हूए, उसे कोई बंधन नहीं बान पाथ, हमारी वीरावाली को बान सका? आपकी वीरावाली की तो मजबूरी थी, मगर बच्चे के लिए मोग कभी नहीं गया, हालांकि नाजो मना कर रही है, लेकिन आज मी मेरा बहुत मन कर रहा है उसे देखने को ना जी ना, सद्बीर के मन में वैसे ही शक बढ़ा हुआ है, पिछली बार एक जलक देख लिया तो यही कहता रहा, ये प्रग्यावती जी तो हो बहुत तस्वीर वाले भुह जी जैसे दिखते हैं मेरे वास्ते तो अब दिल्ली आना ही मुसीबत हो चला है, मंगला है मेरी शिश्य और सद्बीर का इसके यहां आना जाना है ये आप सोर दे रही है कि सद्बीर जी को मिलने का वक्त दो और ये मंगला उनी लाला वृष्भान की बहु बनने वाली है मेरे को पता है, जैसे ये आप बच्ची-बच्ची से है, वैसे ही वो लड़का भी है जिससे इसकी शादी होने वाली है मेरे को मिलवाया है मंगला में उसके, उसकी मां से भी मिलवाया है इसी मारे तो और भी मुसीबत है, वो लोग जिद करते हैं, हमारे घर आओ तू तो वापस उत्तरकाशी चली जा, और इनको भी साथ ले जा, इनका वहाँ मन लगा रहेगा जरूर ले जाओंगी, लेकिन जाने से पहले, अपने पुत्तर की एक छलत जरूर देखना चाहते हो ठीक है, लेकिन इस तरह कर, चहरा अची तरह से ठक ले, आला चश्मा डाल ले, और दूर से देख लेना पला थोड़ा आगे और सरकाव, चहरा लपीट ले ठीक से, बस अब इस सिरे को दांत नी दबा ले, निद्धा रहेगा नहीं उड़ेगा हवा में, मेरे खायल से तो ये सब गहर ज़रूरी है, मास्टर जी, दुन्योदारी की मामलों में आपका बोलनो ठीक नहीं, लाजो जी, सर्ते वीर ने यही तो कहा है न, कि प्रग्यावाती की सूरत बुआ जी से मिलती है, फिर देखेगा तो फिर वही कह नहीं वीरावाले, तो यही दे, हमने अभी उसे बेजने ना किसी बहाने से, तो उसे देख लेना और फॉरंग चली जाना, हाँ चलो मास्टर जी जी, आप किसी को ढूंड रहा हूँ? नहीं जी, इंतजार कर रही है आप प्रग्यवती बेंजी हो ना? अहाँ पुत्तर, आश्रम में लोग मुझे इसी नाम से बलाते हैं आप शुरू के ये आश्रम में हो क्या? नहीं तदी आश्रम में जाने से पहले आप कहा थे? तब आपको लोग क्या बलाते थे? सन्यास तो अपना क्रिया करम करा के लिया जाता है पुत्तर पहले वाली पहचान, पहले वाला चित, सब भूख दिया जाता है चिता में जलाकर जी, क्या वो सच मुझ फूख जाता है? मान कर तो यही चलना होता है पुत्तर जी, आज आप यह काला चिश्मा किस तरह लगाया हो? जन्यासी और ही भी पहनते हैं क्या? मंगला को जानता है ना तु पुत्तर उसी ने जिद करके दलवा दिया था कहते थी दूप तेज है आखे लाल हो जाने है यह आखें तो आपकी सच मुझ लाल होई पड़ी है आप रो रहे हो? ना पुत्तर, ना जी इक बात कहूं मेरे बुगाजी थे आप बिल्कुल ऐसी लगते हूँ झापकी अचतर जयुत् झाल कूह कोभ़ाश एस्वारा जावड मुझ और जावर यह झात Switch झाल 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 सत्वीर तु कहाँ चला गया था पुत्तर? जि मैं प्रग्यापी बेंजी आया थे तु मिलांग से? हाँ जी वो अभी अभी गये कोई बात हुए उनसे? हाँ जी मेरे कोई यही नहीं नहीं समझाया कि उनने यह कैसे पता चला कि मैं ही सद्वीर हूँ? मैंने उनने तेरी एक तस्वीर दिखा दी थी तस्वीर तु मेरी कोई है नहीं? एक है ट्रंक दभी पड़ी है आपने कभी बताया है नहीं माता जी? भूल गई होनी है और क्या बात हुई? कोई अच्छी सीख दी उनने? जी उनने बताया कि प्यार की खातिर जूट भी बोला जा सकता है सोच सोच कर अपने सहर किन खराब करो हो जी शामदार भाई साब कोशिश में लगे हुए है अब भी भाई दौडूप कर रहे है सब ठीक हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा मगर जैने बालक है जी बालक देखो जी सची बास पहले से तो बहुत स्याना हो गया है उसे अब भी बालक ही समझती हो तो घर में पालने में लेटा कर जुलाती रहा करो शादीवादी हो जाएगी, अपनी बालक हो जाएगी, तो खुद ही साना हो जाएगा ऐसे गेर जिम्मेदार की शादी भी कौन करेगा मंगला को साथ ले जाने के कही थी, ले गया अपनी सेकेटरी को मंगला की वज़े से लड़ाई होती तो हम कुछ कहने सुनने के लायक रहते है वो लड़ा सेकेटरी के खादर है जी उस लॉन्डिया नहीं तो कराया कुंडा वो जो कर रही थी वो क्या कहे हैं वो तो बड़े बड़े रिसी मुनियों को आसने से डुला दे फिर उस गरीब दलपत की क्या विसाथ वो जो सरा शुरू हुआ भाय तोबा मचाने ने भाई वाँ नहीं वो लड़की इस तरकी नहीं ये जय की गलती थी जो उसे कलब ले गया दलपत से जगरा किया और उसकी ठुकाई की ठुकाई जय ने नहीं प्रिंस ने की मैं कहता हूँ जी मैं शामलाल चश्म दीद गवा अच्छा आप बताईए कि हमारे जय को क्या पड़ी थी उस रिफ्यूजिन की खातिर दलपत से जगरा करने वो तो सत्बीर ने किया जी उसकी लगे है वो खास में खास दलपत का तो कहना जवरा जय ने किया अजी ये कोई मानने वाली बात है कि हमारे जय ने दलपत जैसे हट्टे कटे नौजवान की ठुकाई कर दी यही तो मैं कहूँ हूँ कि जय मिजाश का थोड़ा करम जरूर है लेकि उसका घुस्सा बस चिखने चिलाने तक का है फौश जारी तो वो करी ना सके है ये तुम जा के दलपत से को वो तुम्हे कही आया जी समझाई आया सब कुछ दलपत का सर तो जुका हुआ था उसने तो देखा ही नहीं किसने मारा मैंने सिंग साब से कही कि मैंने देखा प्रिंस के बच्चे ने मारा उसे आप जो चाहे सजा दिलवा दो जी मगर जैय ने तो अपनी अम्मा से यही कही कि गुस्स में मैंने मार दिया अजी वो तो नादान की यारी में तो बड़े शौक सक गधे की सावारी कर रहा है खास दोस्स समझता है ना प्रिंस को अपना जरा उस ब्योकूफ है यहां लाईए शामदाल जी अजी जेवी साब यहां कहा है आपके साथ लोटा नहीं आपके यहां तो गया था अजी मेरे यहां तो उसका कदम टिका ही नहीं फौरण दोड़ गया प्रिंस के पार मैं अभी लाया जी पकड़ के दोनों को कली परजाई जी के माता जी कह रहे थे कि तू रोशन से फर्क तरे का इस करके है क्योंकि असलिए में तुसका भाई नहीं है संदन जी भी पता नहीं क्यों मेरे से एतनी दुश्मनी रखती है एक पुत्तर को तो करद ही दिया मेरे से अलग लेकिन मादा जी क्या यह सब सच है मैं आपका पुत्तर नहीं है ना पुत्तर ना तू तो मेरे वास्ते पुत्तर से भी बढ़कर है पुत्तर से भी बढ़कर इसका मतलब यह हुआ पुत्तर नहीं सत्पीर रोटी हाल तक भी मैं खाई ज्या पुत्तर कुछ नहीं मतली आपके पास त्जू मेरी तश्वीर है वो दिखाओ मेरे को तु प्रंट में नहीं मिली पाद में ढूंदे दियूं पुत्तर तू रोटी काई क्या सोच रहा है पुत्तर जी मैं सोच रहा हूँ क्या प्यार की खादर जुट बोलना चाहिए पुत्तर यह तो सारे हालात देखकर ही कहा जा सकता है आप तो हमेशा यह कहते थे कि सच से बड़ा कोई तप नहीं है वो तो आप भी कहता हूँ लेकिन हर कोई कि हर वक्त तपस्वी हो नहीं सकता जी आप भी पुत्तर जूट तो धर्मराज युदेश्टर तक ने बोला पुत्तर अब रोटी खा ले माताजी माताजी मैं असनी में किसका पुत्तर हूँ हमारा पुत्तर हमारा यह जूट आप किसकी प्यार की खादर बोलते हो माताजी अजी मैंने कही प्रिंस बाल गोपाल यह शोदा मैया से यह प्यारा सवाल फिर कभी कर लेना अभी तो लाला जी याद कर रहे है लेकिन हभी अगर सद्वीर बेगुना है तो उसे फसाना ठीक नहीं आईसी उसे ज्यादा आसानी से बचा जा सकेगा ठीक है मैं सद्वीर से रिक्वेस्ट करूँगा क्या कहते हैं अभी भाई कहते हैं किसी ने किसी को सजा दिलाए वगेर सिंग्सा को तसली नहीं गोगी जो वो बता रहा हैं दलपत कहता है कि हो सकता है मुझे जयने नहीं सद्वीर नमा रहा हूँ मैंने कहा जी, सोने आने यही बात, भले ही जय ना मान रहा हूँ वो मिल गया? हाँ, प्रिंस ने उसे भबली के साथ गुपाल जी की बगीची में छिपा रखा था वो यहाँ क्यों नहीं आए? लोग, वो आ गया नहीं आए जी, नहीं आए लाला जी पापा यह क्या पापा से? अपने पापा से इस तरह ना बुला जाहे जै यह तुम लोगों से जवाब तलब करेंगे क्या तुम करोगे? है? सद्बीर कलब में जो दलपत से मारपीट हुई लाला जी, उसके बारे में कुछ पूछना था तुम से प्रिंस से क्या पूछना? मैंने बता तू दिया था अमा को लाला जी, कुसूरवार मैं हूँ कैसे हूँ? मेरे सपर पे हाथ रफिका हूँ कि आश्टित तुमने मारी? देखो तुमने दलपत के हाथ से एश्टित छुडवाई जरूर लेकिन दलपत पर मारी नहीं भाईय जेवी, तुम प्रिंस को टोक क्यो रहे हो? उसे अपनी बात कहने दो जेवी सापका कोई कुसूर नहीं अला लगी यह जूट है बाबा तुम मेरा गुना अपने सेर पर नहीं ले सकते, दोस्ट देखो सब्डि यह मेरा मन ये मानने को नहीं करता है कि मार की तुम्य की लेकिन इस कंपनी के मालिक और जै की पापा होने की प्रसेट से मेरा स्वारत ही कहता है कि तुम्य ही मारा हो तो पहता है अगर जै का सुरुआ ठहरता है तो सिंसाब हमें कभी मात ने करें कपड़े की सप्लाई का नाखों का काम अज़ार आंसे छिन जाएता आर्थिक पहलू को ये बात छोड़ भी जाए लेकिन कानोनी पहलू को नजर अंदास करना मुश्किल हो जाए कंपनी के वकील हदी बुला साथ को तो तुझा जाएती है उनका कहना है इस मामने में जय का बचा करना लेकिन अगर कुशूर तुम कबूल कर लो तो ये दलीग दी जा सकती है कि तुम्हारी विरादरी के लड़की के बारे में ऐसा वैसा कहे जाने पर तुम आपा खुड़ बैठे मैं पहले ही क्या चुका हूं कि कुशूर मेरा है हभी इस बात भी पूरी कोशिश कर रहा है कि कोट कचेरी की नौबत आये है और अगर आये ही तो तीन सो तेज में एक हजार उपर जुर्माना भरते है तो छुआ देए बाद में तुमारी तरक्ती भी कर देंगे जुके से जी इसकी कोई जोरत में नहीं है बटे है थैक्यों बड़ी मच्छ मेरी तलावे क्यों उसने ये बेप को फिल अगर पूरी बात बताई होती तो मैं उससे कहती के पूछना अपने लाला जी से जो मैं भी आपका बेटा होता तो किसे गुर्बान करते इरभली मैं समझता हूं कि अब हमें सत्वीर को बता ही देना चाहिए वीरा वाली कही होती तो उससे बताते कि ये तेरी मा है ताज्यवादी तो किसी की मा हो नहीं सकती वीर जी कम से कम लाला ब्रिश्भान को तो बता दे नहीं किसी दिन बिल्कुल ही जरूरी हो गया तो मैंने आप ही बता देना है आपको ये तो खुब हो प्रक्यावती जी ही लगती है कि आपकी बुआ जी नहीं सन्यास लेके अपना नाम बदल लिया हो माता जी होरी तो बताता है कि बुआ जी मैंने कही जी पुराने किले के प्रिंस किस अधेड़ बुन में हो मेरे यार तुमने की कुर्बानिया लालाओने की महर्बानिया अच्छी खासी मैनेजरी दे दी और क्या लुटो गे मैंने जो कुछ भी किया जेवी साथ की खादिर किया ये डायलग तो तुम जैसे कहना ये किसकी तस्वीर देख रहा हो ये तुम्हारे माता जी, ये तुम्हारे पिता जी और ये कौन खड़ी है क्यों ये मेरे इसमें भी कोई राज है क्या ये मेरे बुआ जी है ये तुम्हारे बुआ जी? ये आजकल कहा है ये तो कब कर गुजर गए बुआ जी है गुजर गए कुछ गहरा ही चक्कर दीख है इन कुर्बानियों का इन महर्बानियों का आपको तो पता हूना है क्यों उनकी शादी होनी है क्या मैं रोपने बैठी हूं नहीं आप मेरे को ये बताओ कि आप क्यों परेशान हो जी मैं क्यों परेशान होने लिगा आप जाओ और अपने मंगला जी को बताओ कि मैं बबली को फटकार आया जाओ सद्बी जी